अप्रस्तुते समसामेक विश्यों पर आधारी थामारा कारिकम समाचार दर्शन समाचार दर्शन के आज क्यंक में मेरेट के जल प्रहरी 11 वर्षों से चला रहे हैं जल सन्रेक्षन अभियान सौधी अरब के राजधाने रियाद में कश्मीरी सेप की बढ़ी लोग प्रियता दीपावली के शुबावसर पर पियमावास योजना के तहट बिलावसपुर के हितगराहियों ने किया ग्री प्रवेश अब समाचार दर्शन विस्तार से जल सन्रेक्षन में आम लोगों की बढ़ी भागीदारी एक उम्मीद जरूर जगाती है मेरट की जल परुष ने अपना पूरा जीवन जल सन्रेक्षन और लोगों को जागरुख करने में लगाया है आईए देखते हैं ये रिपोर्ट मेरट के गिरिश शुकला जिले में जल परुष के डाम से मशूर है गिरिश शुकला ने रंतर 11 वर्षों से मेरट की सूखी धर्ती की प्यास बुझाने का काम कर रही है जब बैंक से सेवा निवरित हुए तो उन्होंने सीनियर सिटिजन की एक टीम बनाकर जागरुख नागरिक एस्सोसियेशन के स्थापना की जल संडक्षन की महीम को अपने जीवन का अधेश बनाया आज वो मेरट जिले में जन जन को जल संडक्षन और खासकर रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के फाइदे बताकर उन्हें चागरुख कर रही है उनकी प्रेड़ना से जिले में 75 रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बने है आज पानी पूरे देश के ने पूरे विश्व के जरूत है इसलिए हमने सबसे पहले पानी की बचाने कारिकम मंदी से सुरू करा उसके बाद मस्जिद में करा आज भी जहां जिस मस्जिद में खड़े हैं हमने 2008 में यहां पर एक सिस्टम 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 करा था और अब शेहर काजी जी की मज़ज़ से दूसरा सिस्टम इसमें बहुत जल्दी हम लोग सिस्टम करने जा रहे है तीसरा हमने फिर चर्च को लिया और चर्च में भी एक हमने हिस्टी क्रियेट करी है हिंदुस्तान की पहली मेथोडिस चर्च है जिसमें हमने वाटर हर्वेस्टिंग सिस्टम करा इसके बाद हम लोगों ने गुर्दवारे के तरफ हमारा मुमेंट है हमारा अगला कदम शहर के जो सबसे बड़ा गुर्दवारा है मुहापर वाटर हर वर्ष्टिंग करने हम लोग तैयारी कावे गिरिश शुकला ने इसकी शुरवात 1857 करांते के उद्गम इस्थान बाबा ओघडनाश शिव मंदिर से की यहां हर महीने कई लीटर जल का संदक्षन होने लेगा ये कारवान नहीं रुका और मेरट के चर्च, शाही जामा मस्जित, विद्यालाई, सरकारी दफ्तर और आवासी कॉलोनिय तक जा पहुँचा जल की एक-एक भूंद बचाने में ये कारिक्रम सफ़र रहा वो प्रजिजन लोगों को फ्रधान मंतरी के आहवान पर जल संदक्षन के प्रती जागरू कर रहे हैं अगर इंसानों को बचाना है, अगर जिन्दजी को बचाना है, तो हमें पानी को बचाना है और बसाने के लिए हमारा ये काम जो है ये खिदमते खलक भी है और अपना भी फाइदा है इसके अनर मैं चाहूंगी कि मैं अभी एक प्राजेक्ट और यहां पे लगाऊं स्कूल में दूसरे ग्राउन में ताकि उस साइड का भी पानी कवर हम कर सके और वो पानी व्यर्थ ना जाए और हमारी धर्ती को वो पानी में लेख इस तरह के अभीना प्रयासों नहीं जल शक्ती अभियान को एक जन अभियान बनाया है छोटे छोटे प्रयासों से ही जल संचेन की महा महीम को बल मिला है संगीता शिर्वास्तव की रिकोर्ट डीडी न्यूज मेरट रियाद में अगर कश्मीर का सेव मिले तो ये किसी भी भारती के लिए खुशी की बात होगी साथ ही उन सेव उतपादकों के लिए भी प्रेणा का काम करेगी जो कश्मीर के बागानों में दुनिया का बहतरीन सेव उगाते हैं साथी अरब से दिखाते हैं एक खास रिपोर्ट कश्मीर को धर्ती का स्वर्ग का जाता है और इस स्वर्ग का सेब लोगों के आकरशन का सिर्फ हिंदुस्तान में केंदर नहीं है बलकि दुनिया भर के मुलकों में इसकी धमक बढ़ती जा रही है ना सर्फ भारतिय मुलकों का बलकि जो गल्फ कंट्री के लोग हैं वो भी अमेरिकन सेब के बजाए कश्मीर के सेब को खाना पसंद कर रहे हैं बलकि जो यहां के अस्थानिये लोग हैं वो भी इसकी खड़िदारी कर रहे हैं हमारे साथ एक खड़िदार हैं उनसे हम जानने क कोचिस करेंगे क्या किसा लग रहा है हिंदुस्तान का ये सेव साथी अरब के बाजार में हमें बहुत अच्छा लगता है जब हम अपने कंट्री से बाहर दूसर मुल्क में कमाने के लिए हैं यहां पे हम काम कर रहे हैं और हम अपने घरों की चीज़ों को जब यहां देखते हमिकते हो तो हमें बहुत अच्छा अफेल होता है क्योंकि नना सिर्फ हम बल्कि देश विदेश के जित्मे लोग यहां पर है हैं वोसभी इसका इसका शवाद होस्त ले सकते हैं। इससलिस एंप्सक्राइब और द temporary उप्स के आ ओइन हो पैश्मिर वैली this is 30% lesser than them and if you compare the quality of it this is far far superior quality to the French apples 120 रुपे किलो भाव में सौदी अरब में जो है वो कश्मीर के ये खुबसूरत सेब जो है वो लोगों को मिल रहे हैं गल्फ के जो और कंट्रीज है वहां तक भी कश्मीरी सेब की धमक पहुचने वाली है केमरमेन अंकूर अरबने सहयोगी विमलंदू पांडे टीके अगरवाल के साथ मैं राजेस राज सौदी अरब की राजधानी रियाद से बिलासपर जिले में ग्रामूनों को प्रधान मंत्री आवास योजना के तहत पक्के मकान उपलब्द कराए जा रहे हैं इसी कड़ी में जिला पंचायत की मुख्य कारेपालन अधिकारी ने दीपावली को ध्यान में रखते हुए हितगराहियों को धन तेरस की दिन इन आवासों में ग्रह प्रवेश करवाया इससे उनकी दीपावली की खुशियां दो गुनी हो गई जिले की लगबग 500 हितगराहियों ने पूजा अरचनाकर इस शुब दिन में अपने घरों में प्रवेश किया कोटा जनपत पंचायत की मुख्य कारेपालन अधिकारी संध्यारानी कुर्णे ने दूरदर्शन समाचार को बताया कि धन्तेरस के अफसर पर 50 हितगराहियों को मकान दिये जा रहे हैं जैसे कि आप सभी को पता है धन्तेरस का दिन बहुत शुब माना जाता है आज के दिन सब नई वस्तरों, नई गहने और नई चीजों का शुबारम करते हैं उसी को थीम मानते हुए हमारे मिलासफो जीला में हमने 450 मकान को टारगेट दिया गया था कि ग्रीप रवेष कराना है तो उसी मेंसे कोटा ब्लॉक में आज के दिन 50 आवासों में ग्रीप रवेष का का गरेकरम हमने कईा गया है दिपावली के दिन अपने आश्यानों में सब परिवार प्रवेश करने वाले इन ग्रामिनों के चेहरे पर खुशी देखते ही बनती है इन ग्रामिनों का कहना है कि कच्चे मकान के कारण उन्हें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता था मगर प्रधानमंत्री आवास यूजना के तहट आवास मिलने से उन्हें अब इन परिशानियों से निजात मिल गई है नया धन्तेरस के दीन घर मिली से परवेश करे हैं नया साल में नया मने उजना मा पहली तो बहुत परसान मा रहें सर एक दाम खपरा वाले घर मा पानी खांजी चुः एक रहे तेन मा पढ़ान मंत्रि वुजना मा जो मिल गे हो ही मा मिला जुला के मत दूरे करके मिला के बनाएं सर गेच चुलह मिले है पहली तो लखडी म मनात रहें अब गेच चुलह भी देदी सरकार हा अब गेज चुलाम बनावा थां, अब धूमा पानी गिला गुंगवा आए, एकदम पानी गिला हो जाए, मुश्किल मा खाना बनात रही। सुख्मा जीवान के उम्मीद है कि अच्छा सुख्मा जीवान रही। अधंपरस के दिन बहुत बढ़े भाग्या साली आंगे अधंपरस दिन मामी प्लगान मंदर को दिया रहा दिया गए। आमर तरफ से कोटे-कोटे धन्यमा दोला। अधंपरस के अधंपरस के दिन बहुत बढ़े से रहां की दे अधंपरदान मंतरी आवाश जोंचाना गरामीर देसे ना तब से बहुत बढ़े मद़ दिसकी दे गरामीर ले सरकार है। अधंपरदान मंतरी आवाश जोंचाना के तहता वेदन दिया था जिसका सुक्रिती मेरे को 2018 और 19 में प्राप्त हुआ उसके पहले मैं कच्छा के मकान में रहता था जहां कि मुझे बरसात में बहुत तकलिफ होता था आए दिन पानी अंदर भोज जाता था खाना पिना बनाने में तकलिफ होता था। दिपावली को प्लक्ष में धंतेरस के दिन हमको बहुत अच्छा लगा अच्छा प्रवेश में रहा है। बिलासपर जिला पंचायत के मुख्य कारपालन अधिकारी रितेश अगरवाल ने बताया कि पिछले तीन महिनों में दो हजार मकान बनकर तयार हो चुके हैं। दिपावली के तिवहार जैसे शुब अफसर पर लोगों को उनके घरों की सौगात देने के लिए ग्रह प्रवेश कारिक्रम का आयूजन किया गया। धन्तेरस के दिन लोग नए आभूशन, गाडियां और ग्रह उप्योग के सामान खरिते हैं। ऐसे में ग्रामरों को नए आवास दिलाने का प्रिशासन का ये प्रयास सराहनी है। इसे के साथ समाचार दर्शन के आज की अंक का समापन हुआ। नमस्कार।